Hello friends and welcome back to my channel तो दोस्तो आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ मेरा इस साल का दिवाली स्टैश जो कि मैंने 25,000 रुपए में खरीदा है तो दोस्तो मैं इन सभी पटाकों की अन्बॉक्सिंग भी करूँगा और प्राइस भी आपको बताऊँगा तो चलिए दोस्तो अब वीडियो चालू करते है तो दोस्तो सबसे पहले फूल जड़ियों से चालू करते है तो सबसे पहले हमारे पास जो दोस्तो है वो है ये 12 सेंटीमीटर वाला खोल्ड स्पार्कलर स्टैंडर्ड कमपनी का है और दोस्तो ये 35 उर्पे का आता है जैसे इसमें लिखावा है नेक्स दोस्तो हमारे पास है स्टैंडर्ड का ही गोल्ड ये है दोस्तो 15 सेंटीमीटर वाला स्पार्कलर है जैसे आप लग देख सकते है और दोस्तो ये जो है 40 उर्पे का आता है इसका मेरे पास फीन डबा है नेक्स दोस्तों हमारे पास जो है वो है Color Change Sparkler यह 67 रूपीज का आता और इसमें मारपी 280 रूपए लिखे हुए है फिर दोस्तों हमारे पास है Standard Company का ही यह Blue Color वाला स्पार्कलर यह Blue Color का काफी अच्छा होता है दोस्तों और 72 रूपीज का यह हमें पढ़ा था अब दोस्तों बढ़ते हैं तोड़ा टॉर्च या जो रस्ती होता है वो यह 27 रूपए पर पीज के हिसाब से पढ़ा मुझे कॉक ब्रैंड का जिल जिल और दोस्तों इसके बाद हमारे पास है Multi Color Candle यह Standard Fireworks का है काफी अच्छा होता है और दोस्तों इसको अगर हम खोल के दिखाए आपको तो दोस्तों काफी सुंदर सा Packaging में आता है यह देखिया यह Standard का Multi Color Candles है और दोस्तों यह मुझे पढ़ा था 81 रूपए 81 रूपीज का तो इसका मैंने 2 डबबा खरीदा है फिर दोस्तों हमार पस है Magnetic Touch यह भी दोस्तों Standard Company का है जैसा आप देख सकते है और काफी अच्छा रहता है यह भी और यह सेम उसी के तरह दिखता है दोस्तों बस यह एक डबबा जो है 55 रूपए के आसपास का 55 रूपए का आता है तो दोस्तों next item के तरह बढ़ते तो next हमार पस दोस्तों यह है laser show 50 seconds time इसमें बताया जा रहा है और पांच पीस के डबबे में है और दोस्तों यह श्री कृष्णा ब्रांड का काफी अच्छा होता है और प्राइस दोस्तों यह मुझे 80 रूपए का पड़ा था और इसका MRP जो 376 रूपए है और दोस्तों मैं खोल के अगर आपको दिखाऊं तो कुछ इस तरह का सुन्दर सा पैकेजिंग में टॉर्च आता है पीछे से खाली है और आगे में टॉर्च है तो यह भी दोस्तों काफी अच्छा है और दोस्तों सब की मैं टेस्टिंग करूँगा तो चैनल पे बने रहिएगा नेक्स जो दोस्तों हमारे पास है वो है ओलम्पिक टॉच यह कॉप ब्राइंड वाला है जैसा आप लग देख सकते है और काफी बढ़ियां रहता है और काफी लंबा टेंग रहता है और दोस्तों प्राइस का बात करें तो यह मुझे 108 रुपे का पड़ा था और ऐसे इसमें MRP 300 रुपे दिये वे है तो दोस्तों नेक्स्ट अब आगे भढ़ते हैं हम लोग चक्री के तरफ तो सबसे पहले हमारे पास है यह विजवील स्टैंडर्ड फारवक्स का है काफी अच्छा रहता है और दोस्तों प्राइसिंग का बात करें तो यह मुझे 78 रुपे का पड़ा था और इसमें जो है MRP दिया वा है 380 रुपे तो काफी ज्यादा MRP लोग डाल देते है और अंदर से अगर मैं आपको दिखाऊं तो यह पांच पीस का आता है दो मैं जला चुका हूँ और कुछ इस तरह का इसका चक्री है जैसा आप लग देख सकते है काफी सुंदर सा है देखिया चोटा सा है और इसमें दो पलीता और यह दो खाली है अंदर में और एक से यह जलता है तो यह दो डबा है दोस्तों मेरे पास फिर नेक्स दोस्तों अगर हम लोग आगे भड़े तो हमारे पास है यह रेड एंड ग्रीन चक्र स्टैंडर्ड फायरवक्स का है दोस्तों और 49 रुपीज का डबा है सिंपल सा छोटा वाला चक्री है नेक्स दोस्तों मेरे पास है ट्विन स्पिन यह रेखिया यह भी स्टैंडर्ड फायरवक्स का है काफी अच्छा रहता है, इसमें दो color का चक्री चलता है, जो की काफी unique सा है, और दोस्तों यह 70 रुपे डबले के हिसाब से पढ़ा, और मेरे पास यह दोस्तों दो डबा है, तो दोस्तों next अगर हम लोग भड़े तो काफी unique साइटम है, जैसा आप लोग देख सकते है, standard का स् स्वास्तिक जो हम लोग बनाते है, उसका standard ने चक्री बनाया, तो अगर दोस्तों मैं इसे अंदर खोल के आप लोगों को दिखाओं, तो दोस्तों यह देखिया, कुछ इस तरह का packing नाता है यह, और अंदर में ऐसा चक्री है, पाँच पीस, यह देखिया, काफी unique सा एकदम नया टाइप का पटाका है, इसे भी मैं टेस्ट करूँगा, तो चैनल पर बने रहेगा, और दोस्तों, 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 पैंतालीस रुपए का यह एक डबबा पड़ा, मतलब लगबग पचास रुपए एक चक्री का दाम है, जो कि काफी महेंगा होता है, नेक्स दोस्तों, हमारे पास है यह, फ्लूरा फांटेन, कॉक ब्रैंड का का अच्छा बिखता है, इसमें चक्री प्लस अनार, दोनों साथ में होता है, एक साथ, प्राइस का बात करें दोस्तों, तो यह मुझे पड़ा था, दोस्तों पच्चीस रुपए डबबे की और अंदर मैं आपको खोल के दिखाऊं, तो सिंपल कुछ नहीं, इस तरह का पैकिंग में आता है, इसमें अनार वला चक्री रहता है, तो दोस्तों आप नेक्स आइटम के तरफ भढ़ते है, तो नेक्स्त हमारे पास है, यह, माइटी माइटी मैजिक फांटेन, यह भी खावा है, 340 रुपए, तो दोस्तों अब आगे भढ़ते हैं हम लोग अनार और चोटे पटाकों के तरफ, तो यह, दोस्तों, हमारे पास है, मनी स्पिनर, यह भी स्टैंडर्ड का है, दोस्तों, और काफी यूनिक सा, एक बार चक्री घुमता और फुटता है, और यह यह एक सोचोबीस रुपए का पड़ा था, और अमर्पी 544 है, और अगर अंदर इसे मैं खोल के दिखाऊं, दोस्तों, तो यह देखे, यह मदब अलग साही कुछ है, तो इसे भी मैं टेस्ट करूँगा, तो चैनल पर बने रहिएगा, तो दोस्तों, नेक्स्ट आइटम के तरफ अगर हम लोग भड़े है, तो वो है दोस्तों, हमारे पास यह, रेलवे सिगनल लाइट्स, तो दोस्तों, यह भी काफी उनीक सा पटाका स्टैंडर्ड का, इसके अंदर अगर हम लोग देखे, तो कुछ इस टाइप का अनार है, और दोस्तों, प्राइस का बात करें, तो इसमें लिखावा है 323 रुपए, और यह मुझे 88 रुपए, टीय टू के इस डबबा के हिसाब से पड़ा था, नेक्स दोस्तों हमारे पास है यह, गोल्डेन पैनी, कॉक ब्राइंड का है दोस्तों, यह मैं दो डबबा खरीदा हूँ, यह भी अनार है, और प्राइसिं कि भी मैं टेस्टिंग करूँगा, या दोस्तों कर चुका हूँ, दोस्तों जो भी मैं दिखा रहा हूँ, इसकी या तो टेस्टिंग आ गई होगी, या चैनल पे आएगी, तो एक बार चैनल भी आप लोग चेक कर लीजगा, तो दोस्तों, नेक्स्ट है हमारे पास, प्राइस का अगर बात करें तो यह हमें पढ़ा था 200 रुपए का और इसमें मर्पी 575 रुपए लिखे वे हैं, जैसा आप लोग देख सकते हैं, और अनार दोस्तों यह नॉर्मल सा थोड़ा बड़ा अनार होता है, नेक्स्ट दोस्तों हमारे पास है ट्राइक कलर लिखे वे हैं, तो दोस्तों नेक्स्ट आइटम के तरफ भड़ते हैं, तो नेक्स्ट है दोस्तों हमारे पास स्टांडर फाइरवर्क्स का कलर वर्ल, काफी बड़ा सा डबबा है दोस्तों, और प्राइस का अगर बात करें तो यह हमें 303.79 रुपीज का पढ़ा था, और अंदर मैं आपको दिखाऊं, दोस्तों तो कुछ इस तरह के अनार है, काफी बड़े-बड़े साइज में है, तो यह सब की भी टेस्टिंग दोस्तों, या तो आज आ गई होगी, या आएगी, नेक्स्ट दोस्तों हमारे पास है, स्टैंडर का हैपीनस, काफी महेंगा है, 217 रुपे का अनार है, यह 5 पीस का, और इसमें स्टैंड भी है अंदर में देखिया, नेक्स्ट दोस्तों हमारे पास जो है, वह स्टैंडर का गोल्डेन विस्सल जाइंट, यह बड़ा वला अनार है, दो पीस का डबबा होता, और 265 रुपे, एक डबबे के हिसाब से पड अनार, यह भी तीन पीस का डबबा होता है, और 180 रुपे का मुझे पड़ा था, तो बुस्तों अब नेक्स्ट आइटम के तरब भड़ते हैं, वह स्टैंडर का ज्वल पॉट्स, यह देखिए यह भी अनार है, और दोस्तों यह मुझे 220 रुपे का पड़ा था, और इसमें जिल, चिटपुट है दोस्तों, 50 रुपे के हिसाब से मुझे पड़ा, और मैं इसे 5 रुपा लिया हूँ, तो दोस्तों वीडियो काफी लंबा हो जा रहा है, तो मैं पार्ट्स में दोस्तों स्टैश बनाऊंगा, पहला में दोस्तों जैसा आप लोग देख रहा है, अनार सत्रे रुपे का हमें पड़ा था, और पांच पीस का आता है, काफी अच्छा नारे देखने में, तो दोस्तों नेक्स्ट आइटम के तरफ बढ़ते है, नेक्स्ट दोस्तों हमारे पास है शिवराज कंपनी का मेगा साइरन, ये बड़ा वला साइरन है और तेड़ सु रु और पास हमारे पास श्री पोती कंपनी का, तो ये एक सो पचास उरुपे का पड़ा था मुझे डबब, नेक्स दोस्तों ये काफी अच्छा नार लगता है मुझे, श्री राजेश्वरी ब्रांड का रंगिला, काफी देर तक चलता है दोस्तों, और बहुत ज़्यादा में बिनी दोस्तों, एक सσι रुपय का अनार है, और काफी अच्छा साइस है इसका, अगा मैं खोलके भीखाऊं तो ये देखिए दोस्तों, अच्छा साइस है, चलता चलता काफी अच्छा और भारी है, तो राजेश्वरी का भी पटाका काफी अच्छा होलता है. नेक्स दोस् चार रुपए का पड़ा था नेक्स दोस्तो हमार पस स्टैंडड का यह कलर फ्लावर जाएंट यह अनार है बड़ा ज्यादा बड़ा नहीं मीडियम साइज का कॉक ब्राइंड के डिलक्स जैसे 1191 रुपए इसमें अमार पी है दोस्तो और यह मुझे 315 रुपए का पड़ा था तो काफी महेंगा है स्टैंडड का इसलिए नेक्स दोस्तो हमार पस है श्री कृष्णा ब्राइंड का ग्रीन पिंजूरे काफी बड़ा साइज का है जैसा आप लोग देख सकते है ग्रीन वाला अनार है दोस्तो यह मुझे 240 रुपए का पड़ा था और अंदर में अगर आपको दिखाऊं तो कुछ इस तरह का बड़ा बड़ा अनार है जो कि काफी अच्छा है तो इसकी भी टेस्टिंग या तो आ गई होगी यह मैं करूंगा तो चैनल के बने रहीएगा तो दोस्तो नेक्स्ट आइटम जो है हमारे पास वो है टिम टिम गोडिया ब्रांड का यह मतका वला अनार है और शोटा शोटा होता है साइज में जैसा आप लग देख सकते हैं और नेक्स्ट आइटम के तरह बड़े दोस्तो हम लोग तो है गोल्डेन फ्लावर पॉट्स यह बड़ा बड़ा मतका अनार है थोड़ा बड़ा है यह देखे अनार के शेप में ही होता है और यह मुझे बड़ा था एक सो अठकतर रुपए का दोस्तो बड़ा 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 है यह 70 सेंटीमीटर वहला काफी बड़ा और काफी अच्छा होता है कॉप ब्रैंड का है और दोस्तों ये हमें पढ़ा था 150 रुपए का 1.5 रुपए का और इसमें मार पी 425 रुपए लिखी वी है जैसे आप लोग देख सकते हैं काफी अच्छा होता है ये भी नेक्स्त दोस्तों हमार पस है नतिय धारा ये भी काफी गजब का कॉप ब्रैंड का होता है चक्री और दोस्तों प्राइस का बात करें तो ये हमें हो जा रहा था तो ये पार्ट वन में दोस्तों हमने आपको दिखाया चक्री और अनार और कुछ चोटे-चोटे पटाके तो दोस्तों नेक्स्त वीडियो में मैं आपको बॉम दिखाऊंगा और रॉकेट्स दिखाऊंगा रॉकेट्स की स्टैस जो मेरी है तो वो भी दोस् दोस्तो चेक कर लीजे, तो दोस्तो आज का वीडियो बस इतना ही था, वीडियो अच्छा लगाओगा तो लाइक जरूर कीजिएगा और हमारे चानल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद